नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आपका हमारे चैनल में स्वागत है। तो चलिए फिर से हम लेकर के हाजिर हैं kitchen के कुछ ऐसे tips जिससे कि हम अपने काम को बहुत ही आसान बना सकते हैं। तो चलिए, हमारी मेन tips है कि हम सिलेंडर पे पाउडर डालें और करें पैसों की बचत। तो चलिए फिर देखते हैं। और जो लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करना, क्योंकि कुछ ऐसे हमारे हैक्स आ जाते हैं, मतलब कुछ काम ऐसे होते हैं जिनको करना बहुत जल, बहुत ज़रूरी भी होता है और हमारा समय भी बचना चाहिए, क्योंकि हम लेडीज़ों के पास समय तो बहुत कम ही मिल पाता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहली tips हमारी क्या है, जैसे बच्चों की छोटी छोटी जीन्स होती है, इनको रखना अगर हम सही से नहीं रखते तो बच्चे एक निकालते हैं और चार फैल जाती हैं। तो उसको हम किस तरह से रखें जिससे कि हमारी जीन्स उठाएँ बच्चे लेकिन हमारी जीन्स फैले नहीं और एक जगह जैसे हम रख दें वैसे ही रखी रहें। तो चलिए फिर हम बताते हैं किस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे। तो आपको एक दिखा दिए हैं, अब चलिए दूसरी फोल्ड करके दिखाते हैं कि दोनों दोनों जो पैर वो हैं उसको इस तरह से हम बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद इसको पर मोड़ देंगे। मोड़ने के बाद में आप क्या करेंगे, पैर की साइड से थोड़ा सा एक बार पलट करके और पलटने के बाद में जो ऊपर का हिस्सा होता है तो वो दो फोल्ड में है, लेकिन अब इसको हम क्या करेंगे, जो ऊपर वाला है उसके अंदर ये जो है नीचे वाला, इसको हम इस तरह से अंदर कर देंगे। इससे क्या होगा, आप कहीं भी रख देंगे तो एक के साथ में अगर दूसरी भी निकालेंगे तो हमारी ये जीन्स इतनी जल्दी नहीं खुलेगी और हमारा जो है जगह भी बचेगी, अलमारी में हम ढेर सारे कपड़े रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी सारी जीन्स हम एक साथ में करके रख दिए हैं। इससे हमारा समय बहुत बचता है, क्योंकि बच्चे जब उलट देते हैं तो पूरी अलमारी गंदी लगने लगती है। तो इस तरह से रखेंगे तो ख़राब नहीं होगी। तो चलिए अगली tips क्या है, जैसे कि इसको आप लोग क्या बोलते हैं, ग्वारफली है। इसको अगर हम कच्ची इसका छीलते हैं तो ये नहीं सही से हो पाती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये बहुत ही यूज़फुल है और ये इसमें जो ये किनारे के साइड का निकलता है ये बहुत ही नुकसानदेह है और ये ऐसे कच्चे में निकल नहीं पाता है। तो इसको हम किस तरह से क्या करेंगे, तो ये कुकर ले लेंगे, कुकर में इसको धुल करके और डाल देंगे और इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। क्या होता है, इसकी सब्ज़ी खाने में तो बहुत टेस्टी लगती है, ये देसी वाला है और एक होता है जो बड़ी वाली होती है ग्वारफली, वो है। तो इस तरह से इसको चढ़ा दिए हैं। चढ़ाने के बाद हम इसमें एक सीटी लगा दिए हैं। सिर्फ एक ही सीटी लगाने के बाद में देखिए ये पक गया है, बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है। अब इसको इस तरह से निकाल लेंगे। अगर एक एक तोड़ने बैठते तो बहुत टाइम लगता है। इसी तरह हम पूरे डंठल के साइड इसको बॉईल कर लिए हैं। अब चलिए आपको दिखाते हैं कितनी जल्दी ये इसके जो साइड के होते हैं वो निकल जाते हैं। इससे हमारा क्या होगा, समय बचेगा, क्योंकि इसमें बहुत टाइम लगता है। अगर उस तरह से हम बनाएंगे तो ये देखिए ये कितना ज़्यादा निकलता है। तो एक एक तोड़ते जाएंगे और इस तरह से ये देखिए बहुत जल्दी हो जाएगा। इसको हम सारी निकालने के बाद में आपको दिखाते हैं। इस तरह से आप करेंगे तो आपका समय बहुत बच जाएगा। और इस तरह से हम सब्ज़ी भी इसकी बना सकते हैं। सब्ज़ी इसकी बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये आप लोग इसको क्या बोलते हैं। मेरे यहाँ तो ग्वारफली ही बोली जाती है और गाँव में इसको रौसा बोलते हैं। आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताना। तो इस तरह से देखिए इसमें कितना सारा कचरा निकल रहा है। अगर कच्चे हम ऐसे ही वो करते हैं तो नहीं होता। देखिए ये सारा निकल के तैयार हो गया। अब ये देखिए कितना ढेर सारा इसमें हमें निकल गया है। जो साइड का होता है वो सारा निकल गया है। अब हम चल सब्ज़ी बना लेंगे इसकी और ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। तो इस तरह से कुछ होते हैं kitchen के काम जिसको हम इस तरह से करेंगे अगर अपनी बुद्धि को लगा करके तो हमारा काम बहुत ही आसान हो जाता है। चाहे जितना कठिन काम हो वो हमारा काम आसानी से हो जाता है। अगली tips क्या है हमारी यूज़फुल tips की, जैसे आलू बॉईल करते हैं और सुबह का टाइम हो या शाम का टाइम हो, गर्म होते हैं तो इनको हमें छीलने में बहुत दिक्कत होती है। तो क्या करेंगे, एक छन्नी ले लेंगे। अगर आपके पास मोटी वाली है तो उसमें बहुत अच्छे से हो जाएगा। मेरे पास पतली वाली थी लेकिन फिर भी हम इसमें इस तरह से कटोरी की सहायता से दबाते जाएंगे और छिलका अलग कर देंगे। हमको आलू फोड़ना भी नहीं पड़ेगा और हमारा काम भी आसानी से हो जाएगा। फिर इसमें आप एक भी गुठली भी नहीं बचेगी। आप इससे पूरी पराठा या कुछ भी आप बना सकते हैं। अगर ऐसे ही करना है तो इसको अगर गर्म है आलू तो उसको एक कटोरी की सहायता से इस तरह से हम इसको दबा देंगे और इसमें बाद में मसाला मिला करके आप पराठा बना सकते हैं। इससे हमारा बहुत ही काम आसान हो जाएगा, हाथ भी नहीं जलेगा और हमारा काम भी हो जाएगा। अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और अपनों के साथ शेयर भी कर देना। तो चलिए देखिए मेरे हाथ भी नहीं गंदे होंगे ज़्यादा और ना जलेंगे। अब इसमें चलिए मसाला मिला देते हैं और इसके पराठे बना करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है कि जैसे कंघी हम मार्केट से ले कर के आते हैं और बच्चों के बाल झाड़ने हो तो इसमें जो ये दांत होते हैं ये बहुत तेज़ी से लगते हैं तो बच्चे फिर कंघी करवाना नहीं चाहते हैं। तो इसको हम क्या करें कि ये हमारी ये मुलायम हो जाए और बच्चों के बालों में ना लगे, क्योंकि जब बाल में फंसने लगती है या लगने लगती है तो बच्चे नहीं बाल झड़वाते हैं। तो इस तरह से जैसे दाल वाल बनाते हैं, कुकर हमारा गर्म होता है, उसी पे हम इस तरह से इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे कंघी रगड़ देंगे। इससे जो नीचे में धार होती है, ज़्यादा तेज़ होते हैं, वो दांत बराबर हो जाएंगे तो हमारी कंघी एकदम बालों में नहीं लगेगी, तो फिर झाड़ना भी आसान हो जाएगा। छोटी छोटी होती हैं लेकिन बहुत ही काम की tips होती हैं। हाँ, उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ज़रूर पसंद आती होंगी। तो इस तरह से देखिए हम सारी कंघी सही कर लिए हैं। अब चलिए अगली यूजफुल tips क्या है, जैसे कि हमारे पेन होते हैं, पेन को तो हम यूज करते हैं लेकिन जो ये ऊपर के ढक्कन होते हैं इनको हम पेन के साथ में जब ख़राब हो जाता है तो उसको फेंक देते हैं, लेकिन ये फेंकने लायक बिल्कुल भी नहीं, ये बहुत ही काम का है। आप इसको एक बार अगर करेंगे, देखेंगे तो आपको हमेशा ये काम आने वाला है कि जितने भी पेन के ढक्कन होंगे आप कभी भी नहीं फेंकेंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने ये सारे ढक्कन रखे हैं और इनको हम किस यूज़ में लेकर के आएंगे कि जैसे क्या होता है, कपड़े हम फैलाते हैं और हमारे पास चिमटियाँ नहीं हैं और हमारे कपड़े हवा चल रही है तो ये नीचे गिरने का खतरा रहता है। तो क्या करेंगे, जितने भी ढक्कन हैं इस तरह से हम अपने कपड़े में जैसे हम चिमटी लगाते हैं उसी तरह इसको फंसा देंगे तो हमारे कपड़े एक भी नीचे नहीं जाएगा और हमारा कपड़ा भी सूख जाएगा और बिना पैसे का हमारा काम भी हो जाएगा। तो है ना हमारी कमाल की tips, अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना। तो इस तरह से देखिए हम इसको लगा दे रहे हैं सारे कपड़ों में, जितने भी आपके कपड़े हों उस तरह से आप इसमें सारे कपड़ों में लगा सकते हैं और अपने ढेरों पैसे बचा सकते हैं। तो ये देखिए ये मोटा था तो इसको मैंने दूसरे वाले में लगा दिया है, कहीं भी आप लगाएंगे ये लग जाएगा। तो चलिए अगली tips हमारी क्या है कि पाउडर को हम सिलेंडर पे क्यों डालते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये छः सात तेज़ पत्ते ले लिए हैं, इनको हम ग्राइंडर में डाल करके इसका थोड़ा सा इसको हम तोड़ देंगे, मतलब पीस पीसने के बाद में इसमें हम क्या मिलाएंगे देखते रहिए। तो इस तरह से देखिए इसको हाथों से पहले तोड़ दीजिए क्योंकि खड़े पत्ते नहीं पिसेंगे। और इसमें हम एक एक चम्मच चाय पत्ती ले लेते हैं क्योंकि चाय पत्ती जो होती है वो बहुत ही काम की होती है। इसमें जो है बहुत सारे गुण होते हैं जिससे कि हमारे घर में जैसे कि काकरोच हो या छिपकली हो या कुछ भी हो तो ये जो तेज़पत्ता है और ये चाय पत्ती है इसकी वजह से ये हमारे kitchen में तो बिल्कुल नहीं आएंगे। तो इसमें आप क्या डालेंगे, इसको देखिए हमने पीस लिया है। पीसने के बाद में इसमें थोड़ा सा कोई भी टल्कम पाउडर ले लीजिए, जो भी आप यूज़ करते हैं, जो भी आपके पास हो वो ले लीजिए। और इसमें इस तरह से मिक्स करने के बाद में जहाँ आप सिलेंडर रखते हैं वहाँ पे आप सिलेंडर की जगह पे रख दीजिए। और इस तरह से डालने से क्या होगा, काकरोच नहीं आएंगे। इसकी स्मेल इतनी अच्छी होती है कि काकरोच और चींटियाँ या छिपकली आपके पास बिल्कुल नहीं आएंगी, kitchen में नहीं दिखाई देंगी। तो इस तरह से इसको पूरा डाल देंगे। उम्मीद करती हूँ हमारी ये छोटी छोटी tips आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होंगी। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। फिर मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट।